Welcome to OK legal hub. Law of torts के लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करते हैं vicarious liability of State. ये क्या होता है? इसमें स्टेट लायबल होता है अपने एम्प्लॉयज़ के रॉन्गफुल एक्ट्स के वजह से। तो थोड़ा सा देखते हैं क्या होता है। Indirect liability of government for the wrongful acts committed by government employees. Article 300 of the Constitution of India talks about the tortious liability. इसमें यह होता है कि Government of India in the name of Union of India and the government of state he can sue and be sued, मतलब केस कर भी सकता है और इसके ऊपर भी केस हो सकता है। किसके ऊपर? गवर्नमेंट के ऊपर। इसके गवर्नमेंट के दो तरह के पावर्स होते हैं, एक sovereign powers, non sovereign powers. जब सॉवरेन पावर परफॉर्म करती है गवर्नमेंट, उस समय पे कोई भी टॉर्टियस लायबिलिटी अराइज नहीं होती, लेकिन जब नॉन सॉवरेन पावर्स करती है तो उस टाइम पे टॉर्टियस लायबिलिटी अराइज होती है। लेकिन अब रिसेंट ट्रेंड्स में ये ज़्यादा फर्क नहीं रह गया है दोनों में। इसको आगे केस लॉ से देखते हैं। पहला केस लॉ है Peninsular and Oriental Steam Navigation Company versus Secretary of State for India, 1868 का केस है। इसमें यह होता है कि यहाँ पे दो घोड़े हैं जो प्लेंटिफ का है और डिफेंडेंट हो गया एक सर्वेंट जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है, घोड़े को ले जा रहा है और घोड़े में ये आयरन कुछ आयरन का आयरन टनल बाँध दिया है और घोड़े को ले जाते ले जाते इतना ज़्यादा भारी भरकम था कि एक घोड़े का पैर टूट जाता है, डैमेज पहुँच जाता है एक घोड़े को। अब Peninsular and Oriental Steam Company जो है ये इसका था घोड़ा। अब ये किसके ऊपर केस किया? सर्वेंट के ऊपर। सर्वेंट कौन था? Secretary of State for India. अब यहाँ पे स्टेट को लायबल ठहराया गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उसके एम्प्लॉय जो है सर्वेंट, उसका पूरा नेग्लिजेंट था, क्योंकि इतना बड़ा आयरन टनल ले जाना एक घोड़े पे बांध के, ये सर्वेंट की नेग्लिजेंस मानी जाएगी, इसलिए यहाँ पे हेल्ड हुआ था कि स्टेट लायबल होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, State of Rajasthan versus Vidyavati, A I R nineteen sixty two S C nineteen thirty three. A I R होता है ऑल इंडिया रिपोर्टेड, 1962 ईयर है जिस टाइम पे ये इंक्लूड किया गया था ये केस ऑल इंडिया रिपोर्टर में, S C Supreme Court 933 page number होता है। इसमें ये हो गया। इसमें क्या होता है कि विद्यावती का जो पति है वो इंजर्ड होता है। क्यों इंजर्ड होता है कि स्टेट ऑफ राजस्थान एक गाड़ी चला रहा था, ठीक, स्टेट ऑफ राजस्थान का एक गाड़ी था जिसका एक ड्राइवर था। ड्राइवर इतना रेसली और नेग्लिजेंटली चला रहा था कि इसके पति का बहुत ज़्यादा चोट पहुंच जाती है। इसके वजह से यहाँ पे किसकी गलती आती है? स्टेट की गलती आती है, क्योंकि स्टेट का सर्वेंट हुआ ड्राइवर, ड्राइवर की गलती गलती की वजह से कौन भुगतेगा? स्टेट, इसलिए स्टेट यहाँ पे लायबल होता है। Kasturi Lal versus State of UP, इसमें यह होता है कस्तूरी लाल एक पार्टनरशिप फर्म का एक मेंबर है, एक पार्टनर है। ये मेरठ में जाता है, मेरठ में गोल्ड और सिल्वर बेचने जाता है। वहीं पे पुलिस ऑफिसर आती है, पुलिस ऑफिसर आके इसको कस्तूरी लाल को पकड़ लेती है। कस्तूरी लाल को पकड़ के डिटेन कर देती है, बाद में रिलीज़ भी करती है, बट इसके गुड्स को साथ में नहीं देती।
क्योंकि उसको लगता है, क्योंकि वो क्यों अरेस्ट किया था पुलिस वाले ने, उसको ऐसा लगा कि ये स्टोलन गुड्स है इसलिए अरेस्ट कर लिया, ठीक। लेकिन जब उसको रिलीज़ किया गया उस टाइम पे जो गुड्स थे उसको भी रिटर्न करने चाहिए थे, लेकिन रिटर्न नहीं किया क्योंकि उसका एक हेड कांस्टेबल था वो चोरी करके भाग गया था। तो यहाँ पे स्टेट ऑफ यूपी को लायबल नहीं किया गया था। क्यों नहीं किया गया था? क्योंकि यहाँ पे पुलिस अपना सोवरेन पर्सन पर सोवरेन फंक्शन परफॉर्म कर रही थी। यही फ़र्क है सोवरेन और नॉन सोवरेन पर्सन में, क्योंकि सोवरेन पर्सन यहाँ पे क्या था, पुलिस फंक्शन सोवरेन फंक्शन था। लेकिन अब के ट्रेंड में सोवरेन और नॉन सोवरेन पर्सन में कोई फ़र्क नहीं रह गया है। The state is held liable for tortious act of servant without being distinguished between sovereign and non-sovereign person. इसका एक इलस्ट्रेशन देख लेते हैं। इलस्ट्रेशन में ये है कि एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का एक एम्प्लॉय है। अब एम्प्लॉय के नेग्लिजेंस की वजह से एक मैन को चोट पहुंच जाती है, इलेक्ट्रोक्यूटेड हो जाता है, इसको इलेक्ट्रिक शॉक लग जाता है। अब यहाँ पे कौन लायबल होगा? गवर्नमेंट लायबल होगी। ओके, ये हुआ आप बिना डिस्टिंग्विश के sovereign and non sovereign functions की बात। It's all about vicarious liability of state. Next lecture में हम लोग मिलते हैं। Most welcome to OK Legal Help, साथ में बने रहिए।